हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, गर्भधारण करने के लिए पीरियड्स के बाद ऐसे पांच कार्य हैं जो सभी को जरूर करना चाहिए। जो भी जल्द से जल्द महिला हो या पुरुष हो, गर्भधारण की प्रक्रिया को सफल बनाना चाहते हैं तो ये पांच पैरामीटर्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। सबसे फर्स्ट जो पैरामीटर होता है वो ये होता है कि आपके स्पर्म की गुणवत्ता कितनी है। कई बार स्पर्म की पैरामीटर्स जो होती हैं कंसीव करने के लिए वो पॉजिटिव नहीं आती हैं। कई बार ऐसे टेस्ट भी होते हैं और महिलाएं डिस्कस करती हैं, मुझे बताती हैं कि हस्बैंड का जो स्पर्म है उसमें थोड़ी बहुत कमी है, तो उसको कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। देखिए, इसको इम्प्रूव करने के काफ़ी सारे नेचुरल चीज़ें होती हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, इसको स्पर्म को इम्प्रूव करने के लिए सबसे पहला काम करें कि आप आपके हस्बैंड को सात से आठ हफ्तों तक एबीसी जूस का सेवन कराएं। एबीसी जूस का मतलब होता है एप्पल बीट कैरेट का जूस सामान्य मात्रा में आप ले, घर पे ग्राइंड करें और इस जूस को डेली उनको दे पीने के लिए। इससे उनके स्पर्म्स की गुणवत्ता बढ़ेगी, उसकी संख्या में बढ़ोतरी आएगी और उसकी क्वालिटी बहुत सुधर जाएगी। इसके अलावा ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है मेल्स के लिए, तो ओमेगा थ्री फैटी एसिड के सोर्सेज आपको नट्स से मिल जाते हैं, आपको फिश से भी मिलते हैं, लो मरकरी फिशेस से, तो उसका भी सेवन आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। बाकी मका रूट्स के भी आप सेवन से काफ़ी अच्छे से प्राकृतिक रूप से अपने सेल की गुणवत्ता को ठीक कर सकते हैं। इसके अलावा पॉइंट नंबर टू, बहुत ज़्यादा बेहतरीन रिजल्ट के लिए शरीर का मेटाबॉलिज्म रेट अगर हाई हो जाए, जो कि केवल और केवल एक्सरसाइज से हो सकता है, तो इससे महिला और पुरुष दोनों को ही फायदे मिलते हैं। महिलाओं के एक की संख्या काफ़ी अच्छी हो जाती है, साथ ही साथ फ्रेंड्स एक अच्छी क्वालिटी में बनना शुरू हो जाते हैं। इसके लिए प्रतिदिन कोई ऐसा मॉडरेटेड एक्सरसाइज चुने जो कि आप लगातार पंद्रह मिनट तक कर सकें। आप योगा कर सकते हैं, आप इसके लिए गार्डन में घूमने जा सकते हैं। सबसे बेस्ट एक्सरसाइजेस जो आप कंफर्टेबली पंद्रह मिनट के लिए कर सकें वो ज़रूर आपको चुनना चाहिए और नियमित रूप से व्यायाम ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा तीसरा और सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो चीज़ है वो ये है कि आपको गर्भधारण करने के लिए प्रीनेटल विटामिन्स का सेवन करना चाहिए। जैसे कि प्रीनेटल विटामिन्स अगर फॉलिक एसिड महिलाएं खाती हैं तो इससे क्या होता है फ्रेंड्स, आने वाले बच्चे में बर्थ डिफेक्ट की प्रॉब्लम, तो गर्भाशय की परतें मजबूत बनती हैं, जिसकी वजह से बार बार मिसकैरेज का खतरा भी टल जाता है। इसीलिए प्रीनेटल विटामिन्स लेना इंपॉर्टेंट है। आप मल्टी का सेवन कर सकती हैं, फॉलिक एसिड का सेवन कर सकती हैं और साथ ही साथ जिस तरह से आपके बॉडी में कमी दिखाई दे रही है पोषक तत्वों की, उसकी पूर्ति आप कर सकते हैं। चौथा और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ ये ध्यान में रखना है कि आपको दूध से बनी हुई चीज़ों का सेवन करना है जिसमें प्रोटीन और कैल्शियम होता है। पर डे आपके शरीर के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग 250 ग्राम ऑफ प्रोटीन और कैल्शियम की ज़रूरत आपको पड़ सकती है। इसीलिए दूध से बनी हुई जो भी चीज़ें होती हैं उसको डेली अपने आहार में शामिल करिए, जिसकी वजह से कंसीव होना और भी ज़्यादा आसान हो जाए। और पांचवी और सबसे ज़रूरी बात, घर का भोजन सबसे ज़्यादा साफ और सुथरा होता है और साथ ही साथ न्यूट्रिशन से भरपूर होता है। इन थाली में आप हमेशा डेली दाल का सेवन करें, अंकुरित अनाज का सेवन करें और जो भी साग सब्जी सीजन में अवेलेबल है उसका ज़रूर इस्तेमाल करें। और जितना हो सके आप स्पाइसेस कम रखें, तेल कम रखें, ताकि न्यूट्रिशन वैल्यूज ज़्यादा से ज़्यादा आपके बॉडी में अवशोषित हो सके और अच्छे क्वालिटी के स्पर्म्स और एग का निर्माण करे और कंसीवमेंट होना और भी ज़्यादा आसान हो जाए। ये पांच पैरामीटर अगर आपने अच्छे से फॉलो कर लिए तो बहुत जल्दी कंसीव हो जाएगा दोस्तों। बाकी आपकी छोटी मोटी परेशानी है तो प्राकृतिक रूप से ख़त्म हो सकती है। इसके लिए आप मेरे चैनल के वीडियो के प्लेलिस्ट में वीडियोस को देखिए और सीखना स्टार्ट करिए। उम्मीद करती हूँ ये छोटी सी वीडियो आपके लिए बेहद हेल्पफुल थी। ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ आप मुझे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे कि इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज। तो अपना पूरा ध्यान रखिए। टेक केयर दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।